नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
सोनिया गांधी का नीतीश कुमार पर हमला, कहा बिहार की सरकार अहंकार में डूबी है, बदलने का वक्त आ गया। जी हां, बिहार में पहले चरण के लिए वोटिंग होनी है। वोटिंग से पहले कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर बड़ा हमला बोला है। सोनिया गांधी ने कहा कि बिहार की नीतीश कुमार की सरकार सत्ता और अहंकार में डूबी है, अब इस अहंकारी सरकार को बदलने का वक्त आ गया है। सोनिया गांधी ने कहा कि बिहार के मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, बिहार की पवित्र और ऐतिहासिक धरती को मैं नमन करती हूँ। आज बिहार में सत्ता और उसके अहंकार में डूबी सरकार अपने रास्ते से अलग हट गई है। न उसकी कर कथनी अच्छी है और ना ही उनकी करनी। उन्होंने कहा कि मजदूर आज मजबूर है, किसान आज परेशान है और नौजवान आज निराश है। नए कोरोना मरीजों में बड़ी गिरावट, 18 जुलाई के बाद आज आए सबसे कम छत्तीस हजार चार सौ उनहत्तर मामले। जी हां, भारत में कोरोना महामारी का प्रकोप अभी भी बरकरार है। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के छत्तीस हजार चार सौ उनहत्तर नए मामले सामने आए हैं, तो वहीं 488 लोगों की जान चली गई है। जुलाई के बाद देश में पहली बार एक दिन में इतने कम मामले सामने आए हैं। 18 जुलाई को देश में चौंतीस हज़ार आठ सौ चौरासी मामले सामने आए थे। देश में कोरोना की मरने वाले लोगों की दर भी लगातार घट रही है और अब मरने वाले लोगों की दर 1.5% हो गई है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने बताया कि अब 14 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की मरने वाले लोगों की दर एक फीसदी से भी कम है। स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा ताज़ा जारी आंकड़ों के अनुसार देश में अब कोरोना के कुल मामले उनासी लाख छियालीस हजार चार सौ तीस हो गई है। इनमें से एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ दो लोगों की जान चली गई है, तो वहीं बहत्तर लाख एक हज़ार सत्तर लोग ठीक हो चुके हैं। अभी छः लाख पच्चीस हज़ार आठ सौ सत्तावन लोगों का इलाज चल रहा है। Bjp नेता कैलाश विजयवर्गीय को चुनाव आयोग का नोटिस, कांग्रेस नेता कमलनाथ और दिग्विजय सिंह पर टिप्पणी करने का आरोप। जी हां, मध्य प्रदेश में 28 विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव 3 नवंबर को होने जा रहा है। इस बीच राजनीतिक पार्टियों के नेताओं द्वारा एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी का सिलसिला जोरों पर है। कुछ इसी तरह Bjp नेता कैलाश विजयवर्गीय ने कांग्रेस नेता और दिग्विजय सिंह के खिलाफ एक सभा के दौरान आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। चुनाव आयोग मामले में संज्ञान लेते हुए विजयवर्गीय द्वारा दोनों नेताओं के खिलाफ किए गए टिप्पणी को लेकर सोमवार को नोटिस जारी करते हुए 48 घंटों के अंदर जवाब मांगा है। दरअसल विजयवर्गीय ने मध्य प्रदेश के विधानसभा उपचुनाव के दौरान एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि कमलनाथ और दिग्विजय ये दोनों चुन्नू मुन्नू हैं। 2018 में जब राज्य में विधानसभा चुनाव हो रहे थे तो इनकी सभाओं में कहीं 50 तो कहीं 100 लोगों की भीड़ होती थी।
उन्होंने कहा कि दोनों कांग्रेस नेताओं ने एक पूर्व राजघराने में पैदा हुए ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसे खानदानी आदमी को अपना वचन पत्र, जो कि पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान जारी कांग्रेस की घोषणा पत्र था, उसको थमा दिया। सिंधिया चुन्नू मुन्नू की बातों में आ गए। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली सरकार पर एमसीडी का फंड बकाया होने का दावा कर रही Bjp पर साधा निशाना, कहा केंद्र पर 12,000 करोड़ रुपए का बकाया। जी हां, सत्ताधारी आम आदमी पार्टी ने दिल्ली सरकार पर एमसीडी का फंड बकाया होने का दावा कर रही भारतीय जनता पार्टी को आड़े हाथों लिया। आम आदमी पार्टी के नेता दुर्गेश पाठक ने साफ किया कि दिल्ली नगर निगम यानी एमसीडी का दिल्ली सरकार पर कोई फंड बकाया नहीं है, बल्कि एमसीडी का Bjp शासित केंद्र सरकार पर पिछले 10 वर्षों का करीब 12,000 करोड़ रुपए का बकाया है। एमसीडी में बैठी Bjp के नेता झूठ बोल रहे हैं और डॉक्टरों और नर्सों के वेतन पर सिर्फ राजनीति कर रहे हैं। दुर्गेश पाठक ने कहा कि केंद्र सरकार देश के सभी स्थानीय निकायों को हर साल अनुदान देती है, लेकिन 2001 के बाद केंद्र सरकार ने दिल्ली नगर निगम को एक पैसा भी नहीं दिया है। केंद्र सरकार को प्रतिवर्ष 1150 करोड़ रुपए एमसीडी को देने चाहिए। रूस के वैक्सीन स्पुतनिक वी को लेकर अच्छी खबर, पचासी फीसदी मरीजों में नहीं दिखा कोई साइड इफेक्ट। जी हां, सबसे पहले कोरोना के खिलाफ वैक्सीन बनाने वाले रूस के स्पुतनिक वी वैक्सीन को लेकर एक अच्छी खबर सामने आ रही है। रूसी डेवलपर का कहना है कि कोरोना के खिलाफ जिन रोगियों को स्पुतनिक वी वैक्सीन की पहली खुराक दी गई, उनमें से अधिकांश रोगियों में इसका कोई दुष्प्रभाव देखने को नहीं मिला है। स्पुतनिक वी विकसित करने वाले Gamaleya research institute of epidemiology और माइक्रोबायोलॉजी के प्रमुख अलेक्जेंडर ग्रेन्सबर्ग ने कहा कि उन्हें एंटी कोरोना वैक्सीन के कारण पचासी फीसदी टीकाकरण में कोई दुष्प्रभाव नहीं दिखा है।